Good morning class third. तो बच्चों सब्जेक्ट है आज आपका SST. So please open your SST book. इसमें देख लीजिए, हम आज करने जा रहे थे lesson number ten, all about Chennai. ये हमने पढ़ लिया है। लोकेशन एंड क्लाइमेट हम पढ़ चुके हैं। इंडस्ट्रीज़ हमने पढ़ ली हैं, वहाँ पे कौन कौन सी फेमस है, और टिक द करेक्ट आंसर हम कर चुके हैं। आज मैं आपको करवाने जा रही हूँ B part, answer the following questions. तो फर्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, name all the important industries of Chennai. Chennai में जो फेमस इंडस्ट्रीज़ हैं, प्रमुख जो वहाँ पे इंडस्ट्रीज़ हैं, उद्योग हैं, उनके नाम हमने लिखने हैं। Second question is why is Mahabalipuram famous? Mahabalipuram क्यों फेमस है? Question number third, what are the places of tourist interest in Chennai? Chennai में वो कौन कौन से प्लेसेस हैं जो टूरिस्ट अट्रैक्शन है, जहाँ पे टूरिस्ट आते हैं, ठीक है। The next question number four, what are the interesting features of Pongal? Pongal का जो मेन मुख्य आकर्षण क्या है, अट्रैक्शन क्या है, वहाँ का मेन फीचर क्या है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, why is Chennai called an artificial harbour? Chennai को आर्टिफिशियल हार्बर क्यों कहा जाता है? तो इसे अब मैं दिखाती हूँ आपको कॉपी में। तो देखिए, क्लास आपकी थर्ड है, सब्जेक्ट आपका SST है, डेट थर्ड दिसंबर 2020 है, lesson name all about Chennai, B part हम कर रहे हैं, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, ठीक है। First question, name all the important industries of Chennai. Chennai के मेन जो मुख्य उद्योग हैं उनके हमने नाम लिखने हैं। तो आंसर देखिए, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है एक वहाँ पे, कॉटन टेक्सटाइल्स हैं, cement industry, textile, leather, leather goods हैं वहाँ पे, चमड़े का व्यापार होता है, व्यवसाय होता है। Fertilisers and tractors industries are famous in Chennai. तो कौन कौन सी हैं? Automobile comma cotton textiles comma cement comma leather goods, fertilisers and tractors industries are famous in Chennai. तो ये वहाँ के मेन उद्योग हैं। Second question, why is Mahabalipuram famous? Mahabalipuram क्यों फेमस है, क्यों प्रसिद्ध है? तो आंसर देखिए, Mahabalipuram is famous for the Radha temple and shore temple. तो जो महाबलीपुरम प्रसिद्ध है, फेमस है, वो है एक राधा टेम्पल के लिए, राधा कोई मंदिर है वहाँ पे, और एक फेमस है वो शोर टेम्पल के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, third question, what are the places of tourist interest in Chennai? अब हमने लिखना है टूरिस्ट इंटरेस्ट के आ, कौन कौन से वहाँ पे प्लेस हैं Chennai में।
Places of tourist interest are the Fort Saint George, the Fort Saint George वहाँ पे फेमस है, स्नेक पार्क वहाँ पे फेमस है, गांधी मंडपम वहाँ पे फेमस है, art gallery and Chennai museum Chennai के टूरिस्ट इंटरेस्ट के प्लेसेस हैं। ठीक, question number four, what are the interesting features of Pongal? Pongal जो उत्साह, उत्सव मनाया जाता है, फेस्टिवल मनाया जाता है, उसका मेन फीचर क्या है? तो मेन फीचर क्या होता है उस पोंगल फेस्टिवल में, जो चीज़ वहाँ पे, अ, पोंगल फेस्टिवल में होती है, तो मेन फीचर क्या है, इंटरेस्टिंग फीचर्स क्या है उसके? तो देखिए आंसर देखते हैं। Traditional boat race and bull race are interesting features of Pongal. जो पोंगल, अ, वहाँ पे एक, अ, उत्सव मनाया जाता है, त्यौहार मनाया जाता है, तो उसका मेन जो फीचर है वो है ट्रेडिशनल बोट रेस। पोंगल में वहाँ पर बोट रेस होती है, नाव की रेस होती है, बहुत सारे लोग उसमें, अ, पार्टिसिपेट करते हैं। ट्रेडिशनल बोट रेस है, वो ट्रेडिशनल उनका चला आ रहा है, वो बोट रेस होता है। और एक होती है बुल रेस, ठीक है। तो यही पोंगल के क्या है, मेन फीचर्स हैं। फिफ्थ है, why is Chennai called an artificial harbour? Artificial means होता है वैसे नकली, जिसको, अ, बनाया जाता है वो होता है आर्टिफिशियल। जैसे हम बनाते हैं वो एक आर्टिफिशियल चीज़ है, तो आर्टिफिशियल हार्बर क्यों कहा जाता है उसको, ठीक है। तो देखिए, तो देखिए, the depth of water near the coast was not enough for the large ships to enter. जो, अ, समुद्र का जो कोस्ट है वहाँ पर Chennai में, वो उसमें पानी की जो मात्रा है वो बहुत ज़्यादा नहीं है जिससे कि बड़ी शिप वहाँ पे एंटर कर सके। So it was increase artificially. जो वहाँ पे पानी बढ़ाया गया है कोस्ट में, सी कोस्ट में जो पानी बढ़ाया गया है, समुद्री तट पे जो पानी बढ़ाया गया है, उसको आर्टिफिशियल तरीके से इंक्रीज किया गया है, पानी को आर्टिफिशियल तरीके से बढ़ाया गया है। This is why it is called an artificial harbour. तो पानी को एक कृत्रिम रूप देकर नकली, अ, तरीके से जो है वो पानी बढ़ाया गया है, अपने आप से वो पानी नेचुरली उतना पानी नहीं है, उसको आर्टिफिशियली क्या किया गया, इंक्रीज किया गया है, इसीलिए उसको बोला जाता है आर्टिफिशियल हार्बर। तो ये है आपका आज का काम, इसे आपने कॉपी में करना है और साथ ही आपको इसे लर्न भी करना है, क्योंकि आपके एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसे लिखिए, लर्न करिए और अच्छी सी राइटिंग में इसे कॉपी में नोट डाउन करिए। ओके, तो करिए आप इस काम को और लर्न भी कर लीजिए।